मैक्सिमम छात्र तो कोटा में जाके बैठे हुए हैं, वहां पर वो तैयारी कर रहे हैं क्योंकि पता है कि वो Bihar बोर्ड से वो तैयारी करेंगे, यहाँ के शिक्षकों के भरोसे रहेंगे, अब के शिक्षक के भरोसे, तो उनका इंटरमीडिएट भी फर्स्ट डिवीजन से हो कि नहीं हो इसका गारंटी नहीं है। ये जो ऑर्डर जो है ये सही नहीं है, हड़बड़ी में लिया गया ये आदेश है। Bihar के चीफ सेक्रेटरी जो हैं आमिर सुबहानी जी, वो पटना साइंस कॉलेज से ही पढ़े हुए हैं। बीपीएससी के अध्यक्ष जो हैं अतुल प्रसाद जी, वो पटना साइंस कॉलेज से ही पढ़ के वो आईआईटी में अच्छा रैंक लाए और आईआईटी कानपुर से पढ़ाई की है और उसके बाद यूपीएससी निकाले। तो आपके संस्थानों में क्वालिटी Education होगा तभी ऐसा हो सकता है कि केवल वहां पर अटेंडेंस बने, उनका स्कूल में रहे और क्वालिटी Education मिले ही नहीं उनको, तब तो वो फिर दो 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 अथी पर उनको फ्रंट पर उनको आप कमजोर कर रहे हैं। एक तो है कि स्कूल में वैसा सुविधा नहीं दे रहे हैं, वैसा पढ़ाई नहीं दे रहे हैं, और उसको सुधारने के लिए वो Coaching जाना चाहते हैं, उसको भी आप रोक रहे हैं। आपके विश्वविद्यालय की स्थिति क्या है? आपके विश्वविद्यालय में तो शिक्षक ही नहीं है। तो 9 से 12 अगर आप 9 से 4 अगर आप बंद रखते हैं उसको, तो विश्वविद्यालय के छात्र करेंगे क्या? पटना में ही हजारों हजार की संख्या है वैसे छात्र जो कि कर चुके हैं यूनिवर्सिटी लेवल की पढ़ाई, दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, सचिवालय सहायक की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। सरकारी शिक्षक Coaching संस्थानों में न पढ़ाएं, ये सही बात है, ऐसा होना चाहिए। फिर से है कि सरकारी कर्मचारी जो है वो या कोई अधिकारी जो है वो Coaching में पढ़ाते हैं, इसको लेकर भी उनका सही है। पर ज्ञान विज्ञान से, खोज से, शोध से यहाँ के शिक्षक जो है वो अप टू डेट हों और वो उनको वो पढ़ाने की कला वो डेवलप कराई जाए, तो ये सब चीज पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है ना। शिक्षकों का अगर जरूरत पड़े तो आप मिड करियर एग्जामिनेशन ले, जांचे कि उनमें पढ़ाने की क्षमता कितनी है कितनी नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar Top. मैं रत्नेश पांडे। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के हाथ में जब से शिक्षा विभाग का कमान दिया गया है, तब से kk pathak Bihar के शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए तरह तरह के नियम और कानून लागू कर रहे हैं। कभी शिक्षकों की उपस्थिति, शिक्षकों की हाजिरी बढ़ाने से लेकर तमाम नियम कानून पत्रों के माध्यम से वो जारी कर रहे हैं, आदेश पारित कर रहे हैं। इतना ही नहीं, विभिन्न स्कूलों में वो भ्रमण भी कर रहे हैं। अब देखिए, कल से एक लेटर जो है वो काफी वायरल हो रहा है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जितने सारे Coaching संस्थान हैं उनके समय सारणी में बदलाव किया जाएगा, यानी कि सुबह नौ बजे से लेकर शाम चार बजे तक Coaching संस्थानों को बंद रखा जाएगा। ऐसा इसलिए कि Bihar के सरकारी विद्यालय में जो छात्र हैं उनकी उपस्थिति कम है, छात्रों की उपस्थिति ज़्यादा से ज़्यादा हो, इसके लिए किया जा रहा है। इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी हैं आदेश पुरी जी।
कितना सही है, कितना गलत है, इस पर चर्चा करेंगे। आदिश जी, जो कल से वायरल हो रहा है कि कोचिंग संस्थानों के समय सारिणी में बदलाव किया जा रहा है, कितना सही फैसला है?
देखिए, उपस्थिति को लेकर जो है वो पत्र में आप देख सकते हैं, पत्र आपके सामने है। इसमें ये कहा जा रहा है कि छात्रों की उपस्थिति में एक जिम्मेवार माना जा रहा है कोचिंग संस्थान को, और खासकर नौवीं से बारहवीं तक के लिए। तो ऐसे में अटेंडेंस भी जरूरी है और इसको लेकर जो है फरमान जारी किया गया है कि तीन चरण में जो है वो नौ से चार बजे तक जितने भी प्राइवेट कोचिंग है और बीपीएससी यूपीएससी को लेकर चलने वाले भी जो कोचिंग है, प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर चलने वाले कोचिंग है, इनको नौ से चार बजे तक बंद रखा जाए। देखिए, ये जो ऑर्डर जो है ये सही नहीं है, हड़बड़ी में लिया गया ये आदेश है, क्योंकि आपको बता दें कि आप कोचिंग को बंद कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि छात्र ये मानते हैं कि आपके विद्यालयों से अच्छी पढ़ाई जो है वो कोचिंग में होती है। कोचिंग में वैसी पढ़ाई होती है जिससे उनका ज़्यादा तैयारी होता है, ज़्यादा बहुमूल्य चीज़ वो पढ़ पाते हैं। तो इसके लिए तो ज़रूरी है कि आप स्कूलों को क्वालिटी एजुकेशन, हमने कल ही वीडियो किया था कि क्वालिटी एजुकेशन और जो कंपटीशन में जो आपके आयोग के द्वारा, जो आपके संस्थाओं के द्वारा भर्ती के लिए जो परीक्षा ली जाती है उस तरह की आप पढ़ाई करवाएं। जब स्कूल में ही वैसा कोचिंग से अच्छा पढ़ाई होने लगेगा तो क्यों छात्र जाएंगे वहां पढ़ने के लिए? आखिर आप देखते हैं कि कितने यूपीएससी छात्र निकालते हैं आईआईटी वाले, वो कहते हैं कि हमने कोचिंग किया ही नहीं। क्यों करेंगे भाई? क्योंकि आईआईटी का पढ़ाई इतना जबरदस्त है, वैसा कोई बाहर में पढ़ा ही नहीं सकता है, तो इसलिए वहीं से पढ़ के वो यूपीएससी निकाल लेते हैं। लेकिन Bihar में देखिए कि Bihar में तो नौवीं से लेकर बारहवीं तक के मैक्सिमम छात्र तो कोटा में जाके बैठे हुए हैं, वहां पर वो तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि पता है कि वो Bihar बोर्ड से वो तैयारी करेंगे, यहाँ के शिक्षकों के भरोसे रहेंगे, अब के शिक्षक के भरोसे, तो उनका इंटरमीडिएट भी फर्स्ट डिवीजन से हो कि नहीं हो इसका गारंटी नहीं है। तो Bihar में तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन काफी गिरा हुआ है, स्कूलों की स्थिति काफी बदहाल है, इसलिए ना छात्र कोचिंग में जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप उसको दुरुस्त करें। अटेंडेंस ही मेन नहीं है, अटेंडेंस होगा जब आपके यहाँ पढ़ाई वैसा होगा, ऑटोमेटिक अटेंडेंस होगा। कोचिंग में आखिर क्यों कोई अटेंडेंस रहता है? क्योंकि वहां पर पढ़ाई वैसा होता है, इसलिए वहां पर छात्र जाते हैं। पहली बात तो ये हुई। नौवीं से बारहवीं तक की बात किया गया है और इसमें दिया गया है कि बीपीएससी यूपीएससी की भी कोचिंग को इसको आ, रखा जाए इसको दायरे में। यूपीएससी बीपीएससी कोचिंग रखने की क्या जरूरत है? उसमें तो ग्रेजुएट लड़के आते हैं। और सबसे बड़ी बात कि आपके विश्वविद्यालय की स्थिति क्या है? आपके विश्वविद्यालय में तो शिक्षक ही नहीं है। तो नौ से बारह अगर आप, नौ से चार अगर आप बंद रखते हैं उसको, तो विश्वविद्यालय के छात्र करेंगे क्या? विश्वविद्यालय में जाके करेंगे क्या? वहां पर तो शिक्षक ही नहीं है, वहां तो पढ़ाई ही नहीं होता है Bihar के विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में। पटना यूनिवर्सिटी के कुछ कॉलेज को अगर आप छोड़ दें तो आप जाएं ना आप दूसरे विश्वविद्यालयों में, पंद्रह सालों से पढ़ाई नहीं हुआ, कितने ऐसे कॉलेज हैं, तो वो छात्र आखिर करेंगे क्या?
तो वो इसका मतलब है कि वो विश्वविद्यालय के भरोसे, भर्ती के भरोसे जो कि चार सालों से चल रही है शिक्षकों की भर्ती विद्यालय विश्वविद्यालयों में, आज तक पूरी नहीं हो, उसके भरोसे वो बैठे रहे हैं अपना। फिर से आपको बता दे रहे हैं कि अगर आपको बंद करने की बात आप कर रहे हैं तो बहुत सारे छात्र जो है बीपीएससी यूपीएससी का तैयारी करते हैं जो कि अपना उच्च शिक्षा पूरा कर चुके हैं, वो ग्रेजुएट हो चुके हैं, उनका है कि अब हमको सिविल सर्विसेज का तैयारी करना है, तो फिर उनको इस जद में आप क्यों ला रहे हैं? उनको आप नौ से चार बजे के जद में क्यों ला रहे हैं? वो तो अपना कॉलेज का पढ़ाई पूरा कर चुके हैं वो, और बहुत बड़ी संख्या है पटना में ही, हजारों हजार की संख्या है वैसे छात्र जो कि कर चुके हैं यूनिवर्सिटी लेवल की पढ़ाई, दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, सचिवालय सहायक की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। तो फिर उन पर ये क्यों, वैसे संस्थानों पर ये क्यों आरोपित किया जा रहा है ये नियम? फिर से है कि एक देखिए कि जो Bihar में सक्षम अमीर छात्र हैं, अमीर घर से आते हैं, सक्षम घर से आते हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति मजबूत है, उनके बच्चे तो दिल्ली में जाके तब तैयारी कर रहे हैं, और यहाँ पर गरीब छात्र जो हैं, जो गरीब हैं वही यहाँ पर हैं, जो सक्षम नहीं है दिल्ली जाने में, और उनका यहाँ पर Coaching चल रहा है, उसको आप बंद करवा रहे हैं, तो कंपटीशन में ऑटोमेटिक उससे आप नीचे रख रहे हैं उसको। ये दिल्ली में सारे Coaching चल रहे हैं और यहाँ पर उनको बैठा रहे हैं आप, नौ से चार नहीं चलेगा, तो ये भी तो आप कंपटीशन से पीछे कर रहे हैं। और Coaching जो है सच्चाई है, आज आज हर एक चीज के लिए तैयारी इंडिया में होता है, जितना हाई लेवल कंपटीशन है, बहुत मेधावी जो होते हैं वो सेल्फ स्टडी से कर लेते हैं, लेकिन बहुत बड़ी संख्या जो है जो Coaching के सं-, Coaching संस्थानों के भरोसे करते हैं, उनकी सहायता से करते हैं, उनके मार्गदर्शन से करते हैं। ये भी सच्चाई है, एक बहुत बड़ा सच्चाई है, इसे आज इग्नोर नहीं किया जा सकता है। यही चीज सिविल सर्विसेज यूपीएससी के द्वारा 2011 में सीसेट लाया गया, तो कहा गया कि इससे छात्रों की खुद सोचने और खुद पढ़ने की क्षमता विकसित होगी, Coaching संस्थानों पर निर्भरता कम होगी। और जैसे ही सीसेट आया, पहले से ज्यादा Coaching संस्थानों पर निर्भरता हो गई, फीस डबल हो गए सारे Coaching के, Coaching ज्यादा खुलने लगे। तो ये जो है, ये आप देखिए, School को आप सुचारू करने के लिए आप उसमें कुछ परिवर्तन दूसरे तरीके से करना है, केवल अटेंडेंस से नहीं होने वाला है। मैंने कल भी अपने वीडियो में कहा था, जब तक आप क्वालिटी Education और वैसा Education उनको नहीं देंगे जिससे उनका गुणात्मक विकास हो, और जब आपके School में वैसा पढ़ाई होगा, आज से 30 साल पहले, 40 साल पहले पटना यूनिवर्सिटी में वैसा पढ़ाई होता था तो पटना यूनिवर्सिटी से पढ़ के छात्र आईआईटी निकालते थे और आपको यूपीएससी निकालते थे। आज नहीं है तो आप देख लीजिए पटना यूनिवर्सिटी का रिजल्ट कैसा रहता है, साइंस कॉलेज का रिजल्ट देख लीजिए कैसा रहता है। कब हम देख रहे हैं कि साइंस कॉलेज से पढ़ा हुआ लड़का यूपीएससी में टॉप कर रहा है या अच्छा रैंक ला रहा है। और एक जमाना था कि साइंस कॉलेज से पढ़, आज जो है Bihar के चीफ सेक्रेटरी जो हैं आमिर सुबहानी जी, वो पटना साइंस कॉलेज से ही पढ़े हुए हैं।
बीपीएससी के अध्यक्ष जो हैं अतुल प्रसाद जी, वो पटना साइंस कॉलेज से ही पढ़ के वो आईआईटी में अच्छा रैंक लाए और आईआईटी कानपुर से पढ़ाई किए और उसके बाद यूपीएससी निकालें। तो आपके संस्थानों में क्वालिटी Education होगा तभी ऐसा हो सकता है। तो सबसे पहले तो आप अपने संस्थानों में, आप अपने स्कूलों में क्वालिटी Education को बढ़ावा दें कि केवल वहां पर अटेंडेंस बने, उनका स्कूल में रहे और क्वालिटी Education मिले ही नहीं उनको, तब तो वो फिर दो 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 अथी पर उनको, फ्रंट पर उनको आप कमजोर कर रहे हैं। एक तो है कि स्कूल में ऐसा सुविधा नहीं दे रहे हैं, वैसा पढ़ाई नहीं दे रहे हैं, और उसको सुधारने के लिए वो Coaching जाना चाहते हैं, उसको भी आप रोक रहे हैं। हाँ, सरकार का ये फैसला जो है कि सरकारी शिक्षक Coaching संस्थानों में न पढ़ाएं, ये सही बात है, ऐसा होना चाहिए। फिर से है कि सरकारी कर्मचारी जो है वो या कोई अधिकारी जो है वो Coaching में पढ़ाते हैं, इसको लेकर भी उनका सही है फरमान। लेकिन आप 9 से 4 जो बांध रहे हैं, फिर से आप देखिए आजकल तो ऑनलाइन इतना चल रहा है, छात्र जो है यहाँ के कोटा के टीचर का पढ़ रहे हैं ऑनलाइन, राजस्थान के अन्य टीचरों का पढ़ रहे हैं, दिल्ली के टीचर का पढ़ रहे हैं, कौन कौन सारे Coaching आए हुए हैं, हजारों वेब पोर्टल पर जो है वो टीचिंग क्लास चल रहा है, मैक्सिमम का टाइम दिन में रहता है। तो क्या आप उसको बंद करवाएंगे? उसको आप बंद करवा सकते हैं, करवा सकते हैं तो करवाइए कि Bihar में उनका स्ट्रीमिंग नहीं होगा 9 से 4, ये भी तो आपको करना पड़ेगा ना। फिर से है कि आप सारे अपनी गलतियों को ये करने के लिए, अपने आप को आगे करने के लिए आप दूसरी लकीर को छोटी क्यों कर रहे हैं कि Coaching बंद रहेगा तो मेरे स्कूल में लड़का रहेगा। अरे भाई, आप नया लकीर खींचिए उसके बगल में, आप कहिए कि ठीक है हम ऐसा स्कूल में पढ़ाई देंगे कि वो छात्र यहां पर चले आएंगे। आज भी है दिल्ली विश्वविद्यालय के जो कॉलेज हैं, जेएनयू के कॉलेज हैं, कहाँ वहां के छात्र Coaching पढ़ते हैं? बीएचयू में जो है लॉ इंस्टीट्यूट, बहुत सारे इंस्टीट्यूट वहां चलते हैं, वहां के छात्र कहाँ Coaching करते हैं? वो तो खुद Coaching में पढ़ाते इतना पढ़े लिखे होते हैं। तो वैसा आपको बनाने की जरूरत है। और अभी तक हमने कल डिस्कशन किया था और बताया था कि अभी जितने फैसले लिए जा रहे हैं शिक्षा विभाग में वो एडमिनिस्ट्रेटिव फैसले हैं, Education से रिलेटेड फैसला नहीं है। Education से रिलेटेड फैसला में होगा क्या पढ़ाना है, कैसा पढ़ाना है, जमाने के हिसाब से पढ़ाना है, नई शोध को पढ़ाना है, पढ़ाने का तरीका है, उसके लायक उसी हिसाब से शिक्षकों की बहाली है, संतुष्ट शिक्षक हो, ये सब करने की जरूरत है। यहाँ बिल्डिंग, अटेंडेंस, ये कट जाएगा, वो वेतन कट जाएगा, इसी पर अभी तक ध्यान है।
दाढ़ी मोछ भी कटवाना।
हाँ, ये दाढ़ी मोछ यही सब हो रहा है। जब तक आप विद्यालयों में पढ़ाई को लेकर नहीं करेंगे, पढ़ाई के व्यवस्था को दुरुस्त नहीं करेंगे, पढ़ाई में गुणात्मक परिवर्तन नहीं लाएंगे स्टडी में, तब तक ये Coaching वगैरह बंद करने से कुछ नहीं होगा। सारे का लूप होल निकाल लेंगे लड़ बच्चे, सब कुछ कर लेंगे उसके लिए।
अच्छा, एक सवाल है कि शिक्षकों के ऊपर में इतना ना दबाव दे दिया गया है हर चीज़ को लेकर के, अटेंडेंस को लेकर समय पर आना है, उन्हीं के दबाव में रहते हैं शिक्षक, पढ़ाई क्या करवाएंगे?
ना ना, ये तो सही है, इसके लिए नहीं कहा जा सकता है। आपकी नौकरी है तो हर एक नौकरी में समय से आना होता है, रेगुलरिटी मेंटेन करना होता है, इसके लिए कोई ये नहीं है। वो हर एक फील्ड में है कि हर एक फील्ड या प्राइवेट में जाए, सरकारी में जाए, किसी में भी जाए, वहाँ पर समय से आना है, अपना दायित्व तो निभाना है, अपना ये सब करना है, ये अच्छी बात है, ये होना चाहिए। लेकिन आपके द्वारा जो आउटपुट दिया जा रहा है वो सबसे अहम है। वो सबसे अहम है कि आप छात्रों को क्या पढ़ा रहे हैं और पढ़ाने के लिए जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, नई शिक्षा नीति लाया जाए, फिर से है कि उसके लिए जो है, जो नई शिक्षा नीति में नए नए चीज जो आ रहे हैं उसको लेकर टीचरों को ट्रेनिंग दी जाए, वैसा उनका प्रशिक्षण हो, नए नए वो ज्ञान विज्ञान से, खोज से, शोध से यहाँ के शिक्षक जो हैं वो अप टू डेट हों और उनको वो पढ़ाने की कला वो डेवलप कराई जाए। तो ये सब चीज पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है ना। अब चल रहा है ट्रेनिंग शिक्षकों का, और ट्रेनिंग चल रहा है उसका असलियत सब कोई जानते हैं कैसा ट्रेनिंग चल रहा है। बस टीचर आ रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, आधा शिक्षक जो है वो सुन रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं। ये सारा चीज इसमें होना चाहिए। शिक्षकों का अगर जरूरत पड़े तो आप मिड कैरियर एग्जामिनेशन ले, जांचे कि उनमें पढ़ाने की क्षमता कितनी है कितनी नहीं है। देखिए ये सब काम करें। अब देखिए अभी तक हम, मैं बता रहा हूं ना, एडमिनिस्ट्रेटिव सारे उठाए जा रहे हैं, कागजी कार्रवाई किया जा रहा है, अटेंडेंस हुआ, समय से आना हुआ, वेतन कटेगा, ये नहीं करना, वो नहीं करना। लेकिन मैं हमेशा से जोर देता हूं कि मूल जो है विद्यालय खोलने का उद्देश्य शिक्षित करना है और जमाने दुनिया के जो दुनिया जिस रफ्तार से आगे बढ़ रही है उसी रफ्तार से हमारा शिक्षा व्यवस्था भी होना चाहिए वैसा। क्योंकि और जो ये स्कूल जो है ट्वेल्थ तक ये फाउंडेशन होते हैं, जो फाउंडेशन दिया जाएगा उसी आधार पर उसका आगे का भविष्य निश्चित होगा। तो ये Coaching बंद करना, ये करना, वो करना, ये सब जो है ये ये इसे मैं सही नहीं मानता हूं। अगर आप अपने विद्यालयों को दुरुस्त कर लेंगे, वहां की पढ़ाई सही हो जाएगी, Coaching व्यवस्था अपने आप ठप पड़ जाएगी, धीमी पड़ जाएगी। Coaching वैसे ही छात्रों के लिए रहेगा जिनको आ, स्कूल में नहीं समझ में आता है, या होता है ट्यूशन लोग लेता है लोग, या फिर होता है कंपटीशन की तैयारी के लिए कि आप ग्रेजुएट हो गए और यूपीएससी सब की तैयारी के लिए। तो वैसा आप सुविधा देना यहाँ के विश्वविद्यालयों में, स्कूलों में। छात्र क्यों जाएंगे अपना पैसा बर्बाद करने के लिए? और कौन चाहता है घर छोड़ के दिल्ली जाए, वहां पर एक छोटे कमरे में रहे और बीस बीस पच्चीस पच्चीस हजार रुपया महीना में खर्च करे और दो दो लाख रुपया Coaching का फी दे? कौन चाहता है? कोई नहीं चाहता है। लेकिन आप सुविधा तो दें। सुविधा देने की दिशा में कोई प्रयास नहीं हो रहा है, केवल एडमिनिस्ट्रेटिव काम हो रहा है। ये गलत फैसला है, सरकार को इस पर विचार जरूर करना चाहिए।
क्या होगा अब इस, अगर इस तरीके से होगा तो क्या लग रहा है कि वाकई में शिक्षा सुधर जाएगी?
देखिए, शिक्षा सुधारने के लिए मैं वही तो मैं कह रहा हूं, सबसे पहले तो आप शिक्षकों की बहाली कीजिए। अभी Bihar में एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की बहाली होनी है, उसमें एक लाख सत्तर हजार बहाल नहीं हो पाएंगे।
कारण है कि उसमें पूरा अब प्लस टू संवर्ग में जो है संतावन हजार सीट है, चालीस हजार फॉर्म ही भरा है, तो उसमें तो खाली रहेगा ही रहेगा। फिर से आप देख लें नाइन्थ टेंथ में दुगुना हुआ है, चालीस परसेंट भी भर जाए, चालीस परसेंट भी पास करे, बहुत बड़ा मुश्किल है उसमें। मानिए वो पूरा हो भी जाता है तो आपका एक सवा लाख के आसपास टीचर होंगे। फिर वो टीचर को आप आ, ये आप स्कूलों में भेजेंगे आप, उसके बावजूद भी बहुत सारे सीट खाली हैं। आप यूनिवर्सिटी लेवल में देखिए, पूरा इस कॉलेज का ही स्थिति खराब है, गेस्ट फैकल्टी के बहाने जो है वो चल रहा है वो। तो सबसे पहले तो आप शिक्षकों की भर्ती पूरा कीजिए, शिक्षक की भर्ती नहीं करेंगे तो छात्र फिर कॉलेज में स्कूल में जाके करेंगे क्या? तो ये तो जरूरी है सबसे पहले करना ना। उसके बाद है कि क्वालिटी Education की मैं हमेशा बात कर रहा हूँ, अपडेटेड सिलेबस होना चाहिए, अपडेटेड पाठ्य पुस्तक होना चाहिए, अपडेटेड टीचर होना चाहिए। ये सब करेंगे तब होगा ना, ये सब नहीं करेंगे फिर वही घाट धाक के तीन पात होंगे। नियम बनाते जाएंगे, नियम तोड़ के लोग अपना करते जाएंगे कि सबको पढ़ना है, सबको नौकरी लेना है, सबको कंपटीशन में जाना है, यही होगा। दूसरा सबसे बड़ा बात देखिए कि प्राइवेट स्कूलों पर यह लागू नहीं हो रहा है। जितने भी प्राइवेट सीबीएसई से कोई Coaching जो है, School जो है, वहां पर छात्र क्या कर रहे हैं, वहां पर एडमिशन लेके कोटा में तैयारी कर रहे हैं। तो एक तो है कि वहां पढ़ाई भी अच्छा है, वहां के छात्र कोटा में भी जाके पढ़ाई कर रहे हैं, और आप जो है यहाँ पर अटेंडेंस बनवाने के लिए उनको जो है कई फ्रंट पर पीछे कर रहे हैं। तो, तो साफ है कि भाई <laughs> आप जो गरीब आखिर सरकारी स्कूल में कौन जाता है? आज के समय में जो असक्षम है अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने को, वही उसी का बच्चा जाता है वहां पढ़ने के लिए, प्योर गरीब का बच्चा जाता है पढ़ने के लिए। और आप उसको जो है ट्यूशन Coaching भी नहीं करने दे रहे हैं, और आप उसको अटेंडेंस के बहाने स्कूल में बैठा कर रख रहे हैं, वहां पर क्वालिटी Education भी नहीं दे रहे हैं। तो कहां से वो प्राइवेट स्कूल के टीचर Student के वो कंपटीशन कर पाएंगे कभी? ये नौवां दसवां में जाते हैं, यहाँ पर दसवां ग्यारहवां में जाते हैं, यहाँ पर टीचर नहीं है ग्यारह बारह में, बहाली चल रही है उसको लेकर, वो भी सीट नहीं पूरा होगा, और उसके छात्र जो है नौवा के बाद से जाके कोटा में बैठे हुए हैं। तो किसका होगा आईआईटी मेडिकल में? कई फ्रंट पर आप पीछे कर रहे हैं। सरकार को इस पर जरूर पुनर्विचार करना चाहिए।
चलिए, तो जो फरमान दिया गया है Coaching संस्थानों के समय सारणी में बदलाव को लेकर, उस पर एक बार विचार विमर्श जरूर करना चाहिए। बहुत सारी चीज़ों में बदलाव हो जाएगा, बहुत अंतर आएगा और कंपटीशन जो छात्रों के बीच में चलता है वो कहीं ना कहीं Bihar में जो सरकारी स्कूल के बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं कमज़ोर होते हुए दिखेंगे। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। ऐसे ही तमाम चर्चाओं के लिए देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top। अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखिए और वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।